Hey so hello friends, this is Vikas and you watching vk24studyzone। इस वीडियो में हम बात करेंगे 30 नवंबर के current affairs के बारे में। तो शुरुआत करते हैं इस वीडियो की, और इस वीडियो का डिटेल pdf आप डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर लिंक दिया हुआ है, तो डायरेक्टली वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। पहला क्वेश्चन हमारा current अफेयर का है 30 नवंबर के लिए। पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में कौन सा राज्य अखिल भारतीय आपातकालीन नंबर लॉन्च करने वाला पहला राज्य बन गया है? तो इसका सही आंसर है हिमाचल प्रदेश। ओके, हिमाचल प्रदेश अखिल भारतीय आपातकालीन नंबर लॉन्च करने वाला पहला राज्य बन गया है। याद रखिएगा कि जो हमारे केंद्रीय गृह मंत्री हैं राजनाथ सिंह जी, इन्होंने आपातकाल प्रतिक्रिया सहायता प्रणाली के अंतर्गत अखिल भारतीय एकल आपात नंबर 112 अ, हिमाचल प्रदेश के मंडी में लॉन्च किया है। ठीक है, मंडी हिमाचल प्रदेश में इसे लॉन्च किया गया है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अब क्या होगा, जितनी भी इमरजेंसी सेवाएं हैं जो आप, जिनकी ज़रूरत आपको होती है अब मुसीबत के टाइम पे, जैसे पुलिस हो गया, एम्बुलेंस की सुविधा हो गई, फायर डिपार्टमेंट हो गया, तो उन सभी को जो है 112 से जोड़ दिया गया है। अब आपको सिर्फ एक नंबर डायल करना होगा, 112। ठीक है, पहले जैसे कि आपको पता होगा 100 नंबर जो है पुलिस के लिए था, 101 दमकल के लिए होता है, एम्बुलेंस के लिए जो है 102 होता है। तो ये सभी चीज़ें डिपार्टमेंट के लिए अलग-अलग है। ठीक है, लेकिन अब 112 से जो है इन सभी को अटैच कर दिया गया है। अगर आपको कोई भी इमरजेंसी सेवा चाहिए होगी तो 112 पे कॉल करके आप मंगा सकते हैं। तो हिमाचल प्रदेश इस तरीके का नंबर लॉन्च करने वाला पहला राज्य बन गया है। ठीक है, आने वाले टाइम में इसको और भी राज्यों में लॉन्च किया जाएगा। तो फिलहाल में हिमाचल प्रदेश के बारे में इतना याद रखिएगा, ये पहला राज्य बना है। हिमाचल प्रदेश के बारे में थोड़ा बहुत और जानकारी आपको होनी चाहिए। यहाँ की राजधानी शिमला है और शीतकालीन जो राजधानी हो जाती है हिमाचल प्रदेश की वो होती है धर्मशाला। इसी तरीके से हिमाचल प्रदेश में 12 जिले हैं, राज्यपाल हैं यहाँ के आचार्य देवव्रत। मुख्यमंत्री की बात करें तो जयराम ठाकुर हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। मुख्य न्यायाधीश हैं सूर्यकांत। और इसी तरीके से सीटों की अगर बात करें तो ये हिमाचल विधानसभा में 68 सीटें हैं। ल-, राज्यसभा के लिए हिमाचल प्रदेश से 3 सीटें हैं और लोकसभा के लिए 4 सीटें हैं। ठीक है, तो ये सभी चीज़ें आप याद रखिएगा, एक एक पॉइंट अच्छे से याद कर लीजिए। इसके बाद हम लोग हिमाचल प्रदेश देख रहे हैं। आप, आपके सामने हिमाचल प्रदेश के सभी जो पड़ोसी राज्य हैं वो आपको दिख रहे होंगे। तो ये आपको स्पष्ट तौर से पता होना चाहिए कि इसकी सीमाएं कौन-कौन से राज्यों से लगती हैं। ठीक है, देखिए, गिनिए और आप लोग जो है खुद मुझे कमेंट करके बताइए कि कितने राज्यों से इसकी सीमा लगती है। ठीक है, आपको सभी दिख रहे होंगे स्पष्ट रूप से, पंजाब, हरियाणा, जम्मू कश्मीर। तो आप बताइए मुझे कमेंट करके कि इसकी सीमा कितने राज्यों से लगी है हिमाचल प्रदेश की। ठीक है, चलिए इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है हमारा कि हाल ही में निम्न में से किसको यूपीएससी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। तो अभी यूपीएससी के अध्यक्ष के बारे में ऑलरेडी वैसे मैं आपको बता चुका था, जब मैंने बताया था संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त करने की घोषणा की गई है, तो उस वक्त मैंने बताया था ये, तो अरविंद सक्सेना को नियुक्त किया गया है। ठीक है, उस वक्त घोषणा की गई थी उनके नाम की और इस वक्त जो है, आ, इनको नियुक्त कर दिया गया है। तो ध्यान रखिएगा, अरविंद सक्सेना यूपीएससी के नए अध्यक्ष हैं। इनका कार्यकाल 7 अगस्त 2020 तक होगा। ठीक है, तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। याद रखिएगा कि 20 जून 2018 को upsc के कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में इनको नियुक्त किया गया था, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। तो 2020 तक इनकी नियुक्ति हुई है वैसे, और फिलहाल में पैंसठ वर्ष की इनकी आयु कंप्लीट हो जाएगी तब, तो तब तक के लिए इनको नियुक्त किया गया है। लेकिन अगर ये बीच में हटाए जाते हैं तो हटाए जा सकते हैं, ठीक है। और इसके बारे में अगर कभी हटते हैं तो हम लोग निश्चित तौर पे बात करेंगे, फिलहाल में इतना याद रखिएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर तीसरा है कि भारत और किस देश के बीच कोंकण 18 युद्धाभ्यास आयोजित किया गया है। तो इसका सही आंसर है भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच में। भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच में कोंकण 18 युद्धाभ्यास आयोजित किया गया है। और उद्देश्य क्या है इन दोनों के बीच में, तो इसका आयोजन का जो उद्देश्य है, जो भी नौसेनाएं हैं दोनों देशों की, ये जो है एक दूसरे से अपने अनुभव साझा कर सकें, इसके लिए जो है इस अभ्यास का आयोजन किया जाता है, ठीक है। नौसैनिक अभ्यास है ये। ये जो आयोजन है ये 28 नवंबर से शुरू हो चुका है, जो कि 6 दिसंबर तक चलेगा और उसका आयोजन हो रहा है गोवा में, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको यहाँ से पता होनी चाहिए, गोवा में इसका आयोजन हो रहा है। बाकी किनके किनके बीच में हो रहा है ये आपको पता होना चाहिए। यूनाइटेड किंगडम की अगर बात करें तो सभी लोग हम लोग जानते हैं यूनाइटेड किंगडम जो है काफ़ी गहरा नाता है हमारा। इंडिया ये है और यूनाइटेड किंगडम ये पड़ता है, ठीक है। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, इसको थोड़ा सा मैं जूम करता हूँ तो इसकी आपको कैपिटल यानी कि राजधानी भी दिखेगी लंदन, ठीक है। तो बस ये चीज़ याद रखिएगा यूनाइटेड किंगडम के बारे में। फोर्थ वाला है कि भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2018 में किस फिल्म ने गोल्डन पीकॉक अवार्ड प्राप्त किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है डोनबास, ठीक है। डोनबास एक फिल्म है जिसने कि जो अभी गोवा में भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव हुआ था, इसमें गोल्डन पीकॉक अवार्ड प्राप्त किया है। और कौन सा ये मतलब सॉरी कौन सा ये फिल्म महोत्सव था ये याद रखिएगा, ठीक है। भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कौन सा था ये, तो ये था फोर्टी नाइन हुआ, ठीक है। ये जो डोनबास है ये फिल्म पूर्वी यूक्रेन की एक क्षेत्रीय युद्ध की एक कहानी पर आधारित है। और इसमें क्या हुआ था इस फिल्म के, इस फिल्म में कि जो अलगाववादी हैं उन्होंने मतलब बड़े पैमाने पे हत्याएं की और लूटपाट किए, तो उसी के ऊपर जो है इस फिल्म को बनाया गया, ठीक है। तो जिस खूबसूरती के साथ जो है इसको कह सकते हैं कि स्क्रीन पे दिखाया गया, इसका प्रदर्शन किया गया, उसके लिए जो है इसको ये अवार्ड मिला है। इसमें क्या होगा, इस फिल्म को 40 लाख रुपए मिलेंगे, जो कि जो डायरेक्टर और प्रोड्यूसर होंगे उनके बीच में आधा आधा बढ़ जाएगा, ठीक है। तो यानी कि 20-20 लाख जो है दोनों को मिलेंगे, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, निर्माता और निर्देशक के बीच में ये पैसा बढ़ जाएगा, ठीक है। तो बस इतनी चीज़ें आपको यहाँ से पता होनी चाहिए। इसके बाद फिफ्थ वाला है हमारा कि हाल ही में यूरोपीय संघ ने किस वर्ष तक जैव ईंधन का इस्तेमाल बंद करने का लक्ष्य बनाया है। तो ये सिंपल है, 2050 तक इसको याद रखिएगा। जो यूरोपीय संघ है इसने ये घोषणा की है, ये आह्वान किया है कि 2020 तक, सॉरी 2050 तक जो है जो भी यूरोपीय संघ के में हैं उन सभी को जो है मतलब जैव ईंधन का इस्तेमाल करना बंद कर देना चाहिए, ठीक है। ये इसका मतलब एक लक्ष्य दिया है ये, ठीक है। तो 2050 तक इसने लक्ष्य दिया है। तो इसके बारे में डिटेल से नहीं लिखा है, इतनी चीज़ आप यहाँ से याद रखिएगा। इसके बाद छठा क्वेश्चन है कि 29 नवंबर को इसरो ने हाइसिस सहित कुल कितने उपग्रहों का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया है? तो इसका सही आंसर है इकतीस। ठीक है, हाइसिस के साथ साथ जो है तीस अन्य उपग्रहों का भी जो है सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया गया है इसरो के द्वारा। ये जो प्रक्षेपण है इसमें भारत का एक उपग्रह है और साथ ही साथ जो आठ देश हैं, आठ अन्य देशों के नाम भी मैं आपको बताऊंगा, इनके उपग्रहों भी, उपग्रहों को भी इसमें शामिल किया गया है। ठीक है, ये जो उपग्रह शामिल किए गए हैं, जो प्रक्षेपित किए गए हैं, इकतीस उपग्रह हैं, जिसमें भारत का एक हो गया, बाकी के तीस किसके हैं? ऑस्ट्रेलिया का एक है, कनाडा का एक है, कोलंबिया का एक है, फिनलैंड का एक है, मलेशिया का एक है, नीदरलैंड का एक है और एक है स्पेन का। ठीक है, तो ये हो गए सात टोटल, और बचा एक देश, वो है अमेरिका। तो अमेरिका के तेईस उपग्रह जो है इसमें लॉन्च किए गए हैं। ठीक है, तो इन दोनों को अगर आप ऐड करेंगे तो ये हो जाएंगे तीस और एक हमारा इंडिया का हो गया, तो इकतीस उपग्रहों को इसमें शामिल किया गया है प्रक्षेपित करने के लिए। ठीक है, याद रखिएगा कि इन उपग्रहों को आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर से polar satellite launch vehicle C forty three की मदद से लॉन्च किया गया है। ठीक है, तो ये चीज़ भी आपको यहाँ से पता होनी चाहिए। तो ये सभी चीज़ें याद रखिएगा। और यहाँ पर से इसरो के निदेशक नहीं लिखे मैंने, के सिवान जो है इसरो के निदेशक हैं, अध्यक्ष हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। सातवां क्वेश्चन है कि 28 नवंबर को लॉजिक्स इंडिया 2019 का प्रतीक चिन्ह एवं ब्रोशर किसने लॉन्च किया? तो इसका सही आंसर है सुरेश प्रभु। ठीक है, 28 नवंबर को लॉजिक्स इंडिया 2019 का प्रतीक चिन्ह और ब्रोशर जो है सुरेश प्रभु ने लॉन्च किया है। और याद रखिएगा कि सुरेश प्रभु हमारे केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग और नागरिक उड्डयन मंत्री हैं। ठीक है, तो इन्हीं के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। लॉजिक्स इंडिया 2019 की अगर बात करें तो इसका आयोजन 31 जनवरी से 2 फरवरी 2019 तक किया जाएगा और कहाँ किया जाएगा? नई दिल्ली में किया जाएगा। ठीक है, और ये चीज़ आपको यहाँ से पता होनी चाहिए। हम इसके बारे में निश्चित तौर पे अगले साल बात करेंगे जब इसका आयोजन होगा। और यहाँ पर से ये चीज़ याद रखिएगा कि विश्व bank लॉजिस्टिक्स परफॉर्मेंस इंडेक्स 2018 में अभी भारत को चौवालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। ठीक है, तो ये चीज़ भी आपको प्राप्त पता होनी चाहिए। तो इसमें रसद से संबंधित जो भी हम कह सकते हैं सुविधाएं हैं या फिर जो भी प्रॉब्लम है उसके आधार पे ये रैंकिंग दी जाती है। चौवालीसवीं रैंकिंग भारत को मिली है इसमें। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। इसके बाद आठवां क्वेश्चन है हमारा कि हाल ही में किस मंत्रालय ने एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यक्रम के तहत भाषा संगम पहल शुरू की है? तो इसका सही आंसर है मानव संसाधन विकास मंत्रालय। ठीक है, मानव संसाधन विकास मंत्रालय की तरफ से एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यक्रम के तहत भाषा संगम पहल की शुरुआत की गई है। इसके तहत ऑनलाइन माध्यम से आ, मतलब ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से जो है जितने भी स्कूली बच्चे हैं देश में उनको हमारे देश की जो अन्य भाषाएं हैं, जो विभिन्न कह सकते हैं संविधान में जिनको शामिल किया गया है, उन भाषाओं को सीखने का मौका दिया जाएगा, अवसर प्रदान किया जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। हमारे संविधान की जो आठवीं अनुसूची है उसमें बाईस भाषाओं को शामिल किया गया है और इन्हीं के बारे में बच्चों को जानकारी दी जाएगी। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखिएगा, जिसमें कि हमारा हिंदी भी हो गया, नेपाली भी हो गया, तेलुगु भी हो गया, तो विभिन्न जो भाषाएं हैं उन सभी को भाषाओं को सीखने का अवसर प्रदान किया जाएगा स्कूली बच्चों को। ठीक है, तो उसी के लिए ये योजना शुरू की गई है भाषा संगम। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। नाइन्थ वाला है कि निम्न में से किसे राष्ट्रीय कौशल विकास कॉरपोरेशन का चेयरमैन नियुक्त किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है A M Naik. A M Naik हैं जिनको कि राष्ट्रीय कौशल विकास कॉरपोरेशन का चेयरमैन नियुक्त किया गया है हाल ही में। और इसे याद रखिएगा कि अभी वर्तमान में ए एम नाइक वर्तमान में भारत के सबसे बड़े इंजीनियरिंग एवं निर्माण company Larsen and Toubro limited समूह के अध्यक्ष हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आपको यहाँ से पता होनी चाहिए। राष्ट्रीय कौशल विकास कॉरपोरेशन का काम ही है, जो भी आप कौशल विकास की योजनाएं देखते हैं वो इसी के माध्यम से जो है इसी की देखरेख में लागू होती हैं, चलाई जाती हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आपको यहाँ से पता होनी चाहिए। अब बात करते हैं यहाँ पर से क्वेश्चन नंबर दसवें की। तेरहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में भारत की ओर से कौन शामिल होंगे? तो इसका सही आंसर है नरेंद्र मोदी। ठीक है, तेरहवें जी शिखर सम्मेलन में भारत की ओर से हमारे जो प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी वो शामिल होंगे। और इसका जो आयोजन है वो 30 नवंबर से 1 दिसंबर 2018 तक अर्जेंटीना के ब्यूनस आयर्स में किया जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ आपको यहाँ से पता होनी चाहिए। सदस्य कौन-कौन हैं जो जी ट्वेंटी की अगर हम यहाँ पर बात कर रहे हैं तो जी ट्वेंटी के सदस्य मैंने यहाँ पर लिखे हैं, जिसमें कि अर्जेंटीना हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, ब्राज़ील हो गया, कनाडा हो गया, चीन हो गया, यूरोपीय यूनियन हो गया, इसी तरीके से फ्रांस हो गया और जर्मनी हो गया, भारत है हमारा, इंडोनेशिया है, इटली है, जापान, मैक्सिको, इसी तरीके से रूस है, सऊदी अरब है, दक्षिण कोरिया है, दक्षिण अफ्रीका है, तुर्की है, ब्रिटेन है और संयुक्त राज्य अमेरिका है। संयुक्त राष्ट्र राज्य अमेरिका की तरफ से वहाँ के जो राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप वो शामिल हो रहे हैं इसमें। ठीक है, तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। तो इसमें जो है बेसिकली जितने भी बेसिक चीज़ें समस्याएं हैं बहुत से देशों की, चाहे वो महिला सुरक्षा हो गया और चाहे वो वहाँ का जो इकोनॉमिक कंडीशन हो गई, ठीक है, तो उन सभी के बारे में जो है इस सम्मेलन में चर्चा की जाएगी। ठीक है, तो याद रखिएगा अर्जेंटीना के ब्यूनस आयर्स में इसका आयोजन किया जा रहा है। इसके बाद कल के कुछ प्रश्नों की बात करते हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए था, लेकिन का, काफ़ी लोगों ने गलत आंसर भी किए थे। पहला क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया। सिंपल ही है, गोवा में इसका आयोजन किया गया था। दस बार बता चुका हूँ मैं इस चीज़ को। तो हाल ही में कॉनमैक 2018 का आयोजन किस देश में किया गया? तो इसका सही आंसर नेपाल था।
ओके, थर्ड क्वेश्चन था आपके लिए कि हाल ही में इंटरपोल के नए अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? तो किम जोंग यांग जो है वो इंटरपोल के अध्यक्ष चुने गए हैं। मैंने बोला था कि ये कौन से देश के हैं ये भी बताइए, तो याद रखिएगा ये दक्षिण कोरिया के हैं। कुछ लोगों ने उत्तर कोरिया भी आंसर दिया था। अब आपके लिए आज के कुछ प्रश्न हैं जिनके आंसर आपको कमेंट करके देने हैं। पहला प्रश्न है कि हाल ही में हॉकी विश्व कप 2018 का आयोजन कहाँ शुरू हुआ है? तो बताइए मुझे कहाँ शुरू हुआ है। अभी हमने दो चार दिन पहले भी पढ़ा है इसके बारे में। सेकंड क्वेश्चन आपके लिए कि हाल ही में करतारपुर कॉरिडोर की आधारशिला किसके द्वारा रखी गई? तो इसका आंसर भी आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। और ये जो करतारपुर कॉरिडोर है ये कहाँ पर है, कहाँ से कहाँ पर जो है इसकी आधारशिला रखी गई है, उस राज्य के जो मुख्यमंत्री हैं और राज्यपाल हैं उनके नाम भी अगर आपको पता होंगे तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। So thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए। आज मैंने इस वीडियो को शॉर्ट किया है क्योंकि आ, कल के कुछ कमेंट में देख रहा था कि सर वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, तो जाहिर सी बात है कुछ बहुत ज़्यादा डिटेल में बताने पे वीडियो तो लंबी होगी होगी ना, तो इसलिए मैंने कुछ पॉइंट को आज इसमें से रिमूव किया है। आप मुझे बताइएगा कि कैसा है। Thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।